Hello welcome to my YouTube channel Extreme Ritik. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे बाइनेंस में आप डॉलर कैसे खरीदेंगे। Okay, so first of all अगर आप लोग ट्रेडिंग सीखना चाहते हैं तो आप हमारा ये व्हाट्सअप चैनल फॉलो कर सकते हैं, इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है। एंड बाइनेंस में अभी तक आपने अकाउंट ओपन नहीं किया होगा तो बाइनेंस का भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। देखिए, अगर आप बाइनेंस का अकाउंट हमारी लिंक से ओपन करते हैं तो आपको आठ हज़ार रुपये का बोनस मिलेगा। तो अगर आप लोग आठ हज़ार रुपये का बोनस चाहते हैं तो मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, आप उससे अपना अकाउंट ज़रूर से ओपन करिएगा, ठीक है। एंड सिंपल हम बाइनेंस को ओपन करेंगे, आपको इस टाइप का इंटरफेस शो करेगा। अब देखिए यहाँ पे हम मार्केट्स पे क्लिक करेंगे और जैसे कि हमें यूएस डॉलर बाई करना है, ठीक है, तो हम लोग वॉलेट्स पे जाते हैं। यहाँ पे यहाँ पे आपको एक डिस्क्लेमर शो करेगा, तो फिलहाल हम इसको कट कर देते हैं यहाँ पे। एंड हम सिंपल बाय पे क्लिक करेंगे। बाय पे क्लिक करने के बाद बाय विथ यूएसडी के माध्यम से आप लोग बाय कर सकते हैं या फिर पी टू पी ट्रेडिंग के माध्यम से आप लोग बाय कर सकते हैं। एंड यहाँ पे हमें बाय करना है यूएस डॉलर, ठीक है, तो हम बाय पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम सेलेक्ट कर लेंगे यूएसडीटी, ठीक है, जो कि हमने ऑलरेडी यहाँ पे यूएसडी सेलेक्ट कर लिया है। अगर आपको और कुछ मतलब सेलेक्ट करना है, लाइक आपको बीटीसी सेलेक्ट करना है, यूएसडीसी आपको सेलेक्ट करना है या फिर और कुछ सेलेक्ट करना है, जैसे कि मैं यहाँ पे और भी देख लेता हूँ, तो यहाँ पे आपको और भी ऑप्शंस देखने को मिलते हैं। तो जो भी आपको बाई करना रहेगा आप लोग यहाँ पे सर्च कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे मैंने यूएसडीटी बाई करना है मुझे, तो मैंने सर्च कर लिया। एंड आपको जो है यहाँ पे काफ़ी सारे लोगों के ऑफ़र मिलते हैं, जैसे कि मुझे ये फर्स्ट वाले के साथ बाई करना है तो मैं सिंपल बाय पे क्लिक करूँगा। Your number of transaction does not meet. फ़िलहाल यहाँ पे मेरे ट्रांजैक्शन काफ़ी लिमिट फुल हो चुकी है, तो यहाँ पे मैं नहीं देख पा रहा हूँ, बट सिंपल आप लोग पी टू पी के माध्यम से जो है डॉलर्स वगैरह को बाई कर सकते हैं। या फिर सेकंड में आपको ऑप्शन बताता हूँ यहाँ पे कि अगर आप डिपॉजिट करते हैं, अब डिपॉजिट अगर मैं करना चाहता हूँ, यहाँ पे डिपॉजिट मैं करना चाहता हूँ और मैं यूएसडी को सेलेक्ट करना चाहता हूँ यहाँ पे, ठीक है। एंड यहाँ पे मैं कंटिन्यू पे क्लिक करूँगा। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद जो है मुझे बाय करना है यूएसडी। एंड यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर लूँगा अपना आईएनआर, इंडियन रुपीस में मैं यूएस डॉलर बाई करना चाहता हूँ, जिसका प्राइस चल रहा है अभी सौ रुपये का, मतलब तिरासी रुपये का एक यूएसडीटी मिलेगा मुझे, ठीक है। तो वो मैंने डाल लिया। अब जैसे कि मुझे बाई करना है दस हज़ार रुपये के यूएसडीटी, तो ये मैंने अपना प्राइस डाल लिया यहाँ पे। प्राइस आ जा भाई, ओके, अभी ये नहीं हो रहा है, I don't know क्यों, बट मैं ऐसा मैनुअली डाल देता हूँ, जैसे कि एक हज़ार रुपये का बाई करना है तो ये मैंने डाल लिया। सौ रुपये का बाई करना है या फिर एक हज़ार का, तो मैंने डाल लिया। सेलेक्ट पेमेंट मेथड पे मैं क्लिक करूँगा। अब यहाँ पे मैं I M P S bank के द्वारा ट्रांसफ़र कर सकता हूँ, यू पी I के द्वारा ट्रांसफ़र कर सकता हूँ, लाइटिंग यू पी I का मैं यूज़ करके यहाँ पे जो है पैसा ट्रांसफ़र करके इस तरीके से मैं यूएसडीटी खरीद सकता हूँ, ठीक है। सो टॉपिक is cover, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।